Gyanvapi Masjid के मुद्दे पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए UP के डिप्टी CM Brajesh Pathak जी मौजूद हैं। सर, फैसला आ, तो नहीं कहेंगे, लेकिन यह है कि निर्देश जो दिया गया था कोर्ट की तरफ से, उसमें अब शिवलिंग के सबूत मिल रहे हैं, क्या कहेंगे?
माननीय न्यायालय के जो भी आदेश होंगे उसका अनुपालन हम लोग सुनिश्चित करेंगे और कहीं से भी किसी को भी उत्तर प्रदेश के अमन चैन को डिस्टर्ब करने की अनुमति नहीं दी जाएगी।
हम्म। इसमें आ, कुछ दिनों पहले अगर देखा गया था तो जो सर्वे कमेटी जा रही थी उसको रोकने की कोशिश की गई, कई दिनों तक आचरण लगाया गया उस पर, तो क्या ये सब चीजें इससे पहले भी होती रही हैं?
माननीय न्यायालय का आदेश का अनुपालन शत प्रतिशत लागू हो, इसको हम सुनिश्चित करेंगे। अमन चैन से डिस्टर्बेंस की किसी को भी इजाजत नहीं होगी।
जो शिव भक्त हैं वो कह रहे हैं कि हमें अपने भगवान शिव मिल गए हैं, नंदी कई वर्षों से प्रतीक्षा कर रहे थे, उनकी छाया अब दिख रही है, उस पूरे परिसर को अब सील भी करवाया जाने का आदेश जारी किया गया है, क्या कहेंगे आप?
देखिए, जन भावनाएं तो यही हैं कि भगवान नंदी की इच्छा शीघ्र पूरी हो और व्यक्तिगत रूप से मैं चाहता हूं कि ऐसा हो, लेकिन माननीय न्यायालय का जो भी आदेश है उसका अनुपालन हम सुनिश्चित करेंगे। किसी भी हालत में कोई किसी को भी डिस्टर्बेंस करने की अनुमति नहीं मिलेगी।
आखिरी सवाल है सर कि असदुद्दीन ओवैसी ने कहा है कि जो gyanvapi masjid थी, है और हमेशा रहेगी इंशाअल्लाह।
देखिए, इस प्रकार की बयानबाजी केवल सुर्खियां बटोरने के लिए है। हिंदुस्तान में संविधान और माननीय न्यायपालिका का सभी लोग सम्मान करते हैं। जो भी निर्णय माननीय न्यायपालिका देगी उसकी अनुपालना हम सुनिश्चित करेंगे।
मतलब इस तरीके के बयान को आप कैसे देखते हैं? क्योंकि ज्ञान ज्ञानवापी
इस तरीके के बयान केवल इस तरीके के बयान केवल सुर्खियां बटोरने के लिए है, इसका कोई मतलब नहीं है।
तो ये माना जाए कि अगर कोई फैसला कोर्ट की तरफ से आता है, इस पर कोई निर्देश होता है तो भव्य मंदिर बन सकता है वहां।
देखिए, जो भी माननीय न्यायालय आदेश देगा उसका हम अनुपालन करेंगे और अनुपालन सुनिश्चित करने के बाद जिस पक्ष का होगा वो बनाएगा, अच्छी बात है और भव्य बनेगा और देखने लायक बनेगा।
चलिए, बहुत शुक्रिया बातचीत करने के लिए। डिप्टी CM Brajesh Pathak जी हैं और साफ तौर पर कह रहे हैं कि जो भी न्यायालय का आदेश होगा उसका पालन किया जाएगा और असदुद्दीन ओवैसी के बयान पर भी कहा कि सिर्फ सुर्खियां बटोरने के लिए ऐसे बयान दिए जा रहे हैं। कैमरामैन मृत्युंजय के साथ आदर्श सिंह, टाइम्स नाउ Navbharat, लखनऊ।